My dear friend, G K G S practice set के प्रैक्टिस सेट उनतीस के साथ आज मैं आपके सामने उपस्थित हूं। जैसा कि आप जानते हैं, मैं प्रतिदिन सौ चुनिंदा प्रश्नों का एक प्रैक्टिस सेट करवाता हूं। यह एक पूर्ण प्रैक्टिस सेट होता है। इसमें सामान्य अध्ययन के हर एक सेक्शन, चाहे वो इतिहास हो, भूगोल हो, इंडियन पॉलिटी हो, जनरल साइंस हो या फिर करंट अफेयर, सभी के प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। आप जिस भी एग्जाम की तैयारी करते हो, S S C, railway, B P S C, railway N T P C, Bihar daroga, U P daroga, तो आपके लिए यह सेट बहुत ही बेनिफिशियल होने वाला है। आप अगर चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मेरे साथ वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। आज का पहला प्रश्न है, टिंडल प्रभाव प्रकाश के डैश से संबंधित है। परिक्षेपण से, परावर्तन से, अपवर्तन से या फिर प्रकीर्णन से। टिंडल प्रभाव प्रकाश की किस घटना से संबंधित है? सही आंसर होगा प्रकाश के प्रकीर्णन से संबंधित है। जब आप सुबह के समय में, सूर्योदय के समय जब अंदर कमरा में अंधेरा रहता है तो आप देखेंगे कि वेंटिलेशन से या फिर खिड़की अगर खुली हुई है या कहीं भी होल है अगर घर में, तो वहाँ से आप प्रकाश की किरणें को आते हुए देखेंगे और उसका एक मार्ग आपको दिखेगा। इस तरह से मार्ग आपको दिखेगा। यही प्रभाव जो है यह टिंडल प्रभाव कहलाता है। अगर साइंस के भाषा में कहें तो जब प्रकाश की किरणें किसी कोलाइडली माध्यम से होकर गुजरती है तो प्रकाश का प्रकीर्णन होता है और प्रकाश का मार्ग हमें दिखाई देता है। तो इस प्रभाव को ही हम क्या कहते हैं? टिंडल प्रभाव कहते हैं। करेबा जो मिट्टी गाद का एक प्रकार है, किस भारतीय राज्य में पाई जाती है? यह एग्जाम का पूछा गया क्वेश्चन है। करेबा किस भारतीय राज्य में पाई जाती है? जम्मू कश्मीर, पश्चिम बंगाल, नागालैंड, राजस्थान। सही आंसर होगा यह जम्मू कश्मीर में पाए जाने वाली एक प्रकार की मिट्टी है। बल और विस्थापन का गुणनफल होता है। फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, आपको ये बताना है। भार, संवेग, कार्य, त्वरण।
सही आंसर होगा कार्य। कार्य की परिभाषा ही होती है F into S। उसका फॉर्मूला जो होता है वो F into S होता है। S का मतलब विस्थापन, जो डिस्प्लेसमेंट होता है उसको हम S के रूप में डिनोट करते हैं, और F जो होता है वो फोर्स को डिनोट करता है। और यह टोटल जब मल्टीप्लाई करते हैं तो वह कार्य का डिफाइन करता है। एनेलिडा वर्ग से संबंधित नहीं है एस्केरिस, केचुआ, नेरिस, जोंक। आपको बताना है यह जंतुओं का वर्ग है एनेलिडा, उससे कौन सा संबंधित नहीं है। सही आंसर होगा एस्केरिस, जबकि अन्य सभी केचुआ, नेरिस और जोंक ये सभी एनालिडा वर्ग से संबंधित हैं। एस्केरिस जो है वह नेमेटोडा वर्ग से संबंधित होता है, नेमेटोडा वर्ग से संबंधित होता है। पुलिचिंतला जल विद्युत परियोजना किस नदी पर है? गोदावरी, कावेरी, कृष्णा या फिर रामगंगा नदी। मैं बात कर रहा हूँ पुलिचिंतला जल विद्युत परियोजना किस नदी पर है। सही आंसर होगा यह कृष्णा नदी पर है। गुंटूर डिस्ट्रिक्ट, आंध्र प्रदेश के गुंटूर डिस्ट्रिक्ट में यह परियोजना स्थित है। ऐसे ही प्रश्न पूछे जाते हैं जो थोड़े क्लिष्ट होते हैं। तो यहाँ पे क्या है, पुलिचिंतला जल विद्युत परियोजना किस नदी पर है? यह कृष्णा नदी पर है। किस राज्य में है? आंध्र प्रदेश में है। किस डिस्ट्रिक्ट में है? गुंटूर डिस्ट्रिक्ट में है। जल मंदिर कहाँ स्थित है? पटना, बोधगया, सारनाथ, पावापुरी। सही आंसर होगा पावापुरी। यह बिहार का एक जगह है। ऐसा माना जाता है कि यहाँ पर ही महावीर को मोक्ष की प्राप्ति हुई थी और यहाँ पे एक भव्य मंदिर बनाया गया है जिसे हम जल मंदिर के नाम से जानते हैं। भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण का गठन कब हुआ? Nineteen ninety five, nineteen seventy two, nineteen eighty five, nineteen eighty two. आपको बताना है A A I airport authority of India का गठन कब हुआ था।
यहाँ पे आपका सही आंसर होगा नाइनटीन नाइन्टी फाइव। ए नंबर आपका सही आंसर होगा। टिक नहीं किया गया है, मैं मुंह से बोलता हूँ। ए नंबर आपका आंसर होगा नाइनटीन नाइन्टी फाइव। अगर आप डेट के साथ जानना चाहते हैं तो एक अप्रैल नाइनटीन नाइन्टी फाइव को भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण A A I airport authority of India का गठन हुआ था। विद्युत वाहक बल बराबर होता है बल के, ऊर्जा प्रति यूनिट आवेश के, कार्य के और ऊर्जा के। तो यहाँ पे सीधा का सीधा आपका आंसर ही क्लिक किया हुआ है। विद्युत वाहक बल ये जो होता है ऊर्जा प्रति यूनिट आवेश के बराबर होता है। केल्विन स्केल में मानव शरीर का सामान्य ताप कितना होता है? दो सौ तिहत्तर kelvin, तीन सौ ज़ीरो केल्विन, तीन सौ केल्विन, दो सौ नब्बे केल्विन। सही आंसर होगा तीन सौ ज़ीरो केल्विन। और यहाँ पे अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो अगर आप डिग्री सेंटीग्रेड में देखते हैं तो मानव शरीर का तापमान जो होता है वो सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड होता है। जब आप डिग्री सेंटीग्रेड से केल्विन में बदलेंगे तो आपको दो सौ तिहत्तर ऐड करना पड़ेगा। सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड होता है प्लस दो सौ तिहत्तर, जब ऐड करने के बाद आपको प्राप्त होगा तीन सौ ज़ीरो केल्विन, और यही केल्विन स्केल पे होता है। अगर आपसे पूछा जाए मानव शरीर का तापमान फ़ारेनहाइट स्केल पे कितना होता है तो वह अट्ठानवे पॉइंट छह डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। जो आपका नॉर्मल थर्मामीटर होता है वह फ़ारेनहाइट में नाप माप लेता है। एक किलोग्राम राशि का वजन कितना होता है? नौ पॉइंट आठ newton, one newton, ten newton, nine newton. सही आंसर होगा नौ पॉइंट आठ न्यूटन एक किलोग्राम राशि का वजन होता है। नाभिकीय विखंडन में ट्रिगर क्या है? ट्रिगर मीन्स नाभिकीय विखंडन को जो एक्सेलरेट करता है, किस कण के कारण नाभिकीय विखंडन की प्रक्रिया लगातार चलती रहती है। आपने एक श्रृंखला अभिक्रिया पढ़ा होगा तो उसका भी जिम्मेदार एक कण होता है, आपको उसका नाम बताना है। Proton, electron, positron, neutron.
सही आंसर होगा न्यूट्रॉन। न्यूट्रॉन को नाभिकीय विखंडन प्रारंभ करने में उसी से बॉम्बार्ड किया जाता है। जो भी आपका यूरेनियम हो, थोरियम हो, जो भी रेडियो एक्टिव सब्सटेंस होते हैं उस पे न्यूट्रॉन से जब प्रहार किया जाता है तो उसके बाद एक अभिक्रिया प्रारंभ होती है और वो श्रृंखला अभिक्रिया के रूप में चलती रहती है। तो यही आपसे पूछा गया है, नाभिकीय विखंडन में ट्रिगर क्या है? तो ट्रिगर जो है वह न्यूट्रॉन होता है। टमाटर का कौन सा भाग खाया जाता है? फल भित्ति, अंतःफल भित्ति, मध्य फल भित्ति, पुष्पवृत्त। सही आंसर होगा टमाटर का फल भित्ति खाया जाता है। पटना में भवानी मंदिर क्रांतिकारी संस्था की स्थापना किसने की थी? भूपेंद्र नाथ दत्त ने, बाबाजी ठाकुरदास ने, महेश नारायण ने, मजहर मजहरुल हक ने। सही आंसर होगा भूपेंद्र नाथ दत्त ने पटना में भवानी मंदिर क्रांतिकारी संस्था की स्थापना की थी। इनमें से कौन रोजसी कुल का पौधा है? सभी, नींबू, स्ट्रॉबेरी, टमाटर। रोजसी कुल का कौन सा पौधा है? सही आंसर होगा स्ट्रॉबेरी एक रोजसी कुल का पौधा है। द्रव्यमान और वेग के गुणनफल क्या कहलाता है? द्रव्यमान और वेग को जब आप मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या होता है? संवेग कहलाता है, बल कहलाता है, दाब या उत्क्षेप क्या कहलाता है? M into V, mass into velocity क्या कहलाता है? सही आंसर होगा यह संवेग कहलाता है। शाहे बेखबर के नाम से किस मुगल बादशाह को जाना जाता था? मोहम्मद शाह, फर्रुख सियर, बहादुर शाह प्रथम, जहांदार शाह। शाहे बेखबर के नाम से किस मुगल बादशाह को जाना जाता था? सही आंसर होगा बहादुर शाह प्रथम को शाहे बेखबर के नाम से जाना जाता था। ऑक्सीजन और ओजोन क्या हैं? आइसोटॉप्स हैं, एलोट्रॉप्स हैं, आइसोमर्स हैं या आइसोबार्स हैं?
सही आंसर होगा ऑक्सीजन और ओजोन, ये दोनों एलोट्रॉप्स हैं। ऑक्सीजन का ओ टू फॉर्मूला होता है और ओजोन का ओ थ्री होता है। आगरा में न्याय का घंटा किसने स्थापित किया था? जहांगीर ने, औरंगजेब ने, अकबर ने, शाहजहां ने। सही आंसर होगा जहांगीर ने आगरा में न्याय का घंटा स्थापित किया था। जहांगीर के प्रशासन की यह सबसे बड़ी विशेषता थी। उसका कहना था कि जनता को क्विक न्याय मिले, इसके लिए एक सिरा जो था, उस जंजीर जो थी वो सोने की जंजीर थी और उसका एक सिरा राज दरबार में था और दूसरा सिरा यमुना के किनारे बंधा हुआ था। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ स्थित है? Geneva, Washington America, Paris, the Hague Netherland. I C J International Court of Justice, इसका मुख्यालय कहाँ स्थित है? सही आंसर होगा the Hague Netherland में आई सी जे का मुख्यालय स्थित है। निम्न में से किसे भंग नहीं किया जा सकता है पर समाप्त किया जा सकता है? विधान परिषद, लोकसभा, विधानसभा, राज्यसभा। सही आंसर होगा विधान परिषद। विधान परिषद को भंग नहीं किया जा सकता है परंतु समाप्त किया जा सकता है। वहीं पे लोकसभा और विधानसभा को भंग नहीं किया जाता है और समाप्त भी नहीं किया जा सकता है, सत्रावसान उसका होता है। राज्यसभा की बात करें तो राज्यसभा को ना ही भंग किया जा सकता है और ना ही समाप्त किया जा सकता है। विधान परिषद, अभी हर एक राज्य में विधान परिषद और विधानसभा होना चाहिए, लेकिन अभी अपने यहाँ सिर्फ छः राज्य ऐसे हैं जहाँ पर विधान परिषद और विधानसभा दोनों हैं। इससे इसके विषय में मैंने पिछले वीडियो में बताया था, तो आप पिछला वीडियो भी देख सकते हैं। दिए गए विकल्पों में से कौन सा एक भक्ति आंदोलन के मूल तत्व में सम्मिलित नहीं है? ईश्वर प्रेम में डूबे हुए व्यक्ति को सब कुछ त्याग देना, धार्मिक रीति रिवाज और अनुष्ठान का प्रवाह करना, इष्ट देवता की भक्ति में भजन और गीत गाना, धर्म गुरु की पूजा करना।
सही आंसर होगा धार्मिक रीति रिवाज और अनुष्ठान का प्रवाह करना। यह मूल तत्व में सम्मिलित नहीं है, जबकि अन्य तीन जो ऑप्शन हैं वह मूल तत्व में सम्मिलित है। भारत के चौथे राष्ट्रपति कौन थे? Faruquddin Ali Ahmed, R Venkataraman, Neelam Sanjiva Reddy, V V Giri. सही आंसर होगा भारत के जो चौथे राष्ट्रपति थे वह V V Giri V V Giri थे। भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में सर्वोच्च है राष्ट्रपति, संसद, संविधान, सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। सही आंसर होगा संविधान। भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में सबसे ऊंचा संविधान को रखा गया है। शारदा एक्ट किस गवर्नर जनरल के काल में पारित हुआ था? कैनिंग, वेटिंग, कैनिंग दो बार लिखाया है, इरविन। आपको बताना है शारदा एक्ट किस गवर्नर जनरल के काल में पारित हुआ था। सही आंसर होगा इरविन। शारदा एक्ट इरविन से संबंधित है और यह बाल विवाह प्रतिबंध अधिनियम के तहत यह एक्ट बनाया गया था। पहले बाल विवाह होता था, उसको रोकने के लिए इरविन का ये यह एक महत्वपूर्ण प्रयास था। द्रव की तरंग प्रकृति की खोज किसने की थी? मैक्सवेल ने, जॉन बोर्डिंग ने, डी ब्रॉगली ने, माइकल फैराडे ने। सही आंसर होगा डी ब्रॉगली ने द्रव की तरंग प्रकृति की खोज की थी। हवा में पौधे को उगाना क्या कहलाता है? Apiculture, aeroponics, allopathic, hydroponics. सही आंसर होगा एरोपोनिक्स। यह हवा में पौधे को उगाना कहलाता है। आपसे कभी कभी यह भी पूछा जाता है जल में पौधे को उगाना क्या कहलाता है, तो वह हाइड्रोपोनिक्स कहलाता है। मनुष्य में एफ्लो एफ्लाटॉक्सिन खाद्य विषाक्तन द्वारा सामान्यतः कौन सा अंग प्रभावित होता है? जो फूड पॉइजनिंग होता है एफ्लाटॉक्सिन से, वह उससे कौन सा अंग प्रभावित होता है? इनमें से कोई नहीं, यकृत, हृदय, फेफड़ा।
सही आंसर हो जाएगा इससे यकृत प्रभावित होता है। प्रबल अम्ल और दुर्बल क्षार के मिलने से जो लवण बनता है उसका पी एच मान क्या होता है? आप जानते हैं अम्ल और क्षार जब आपस में मिलते हैं तो लवण का निर्माण होता है, लेकिन आपसे यहाँ पे पूछा गया है कि जब प्रबल अम्ल और दुर्बल क्षार मिले तो उस लवण का पी एच मान कितना होगा? सात से अधिक, सात से कम, दस और चौदह के बीच में, या फिर चौदह से कम। सही आंसर होगा बी नंबर, सात से कम, क्योंकि अम्ल का जो पी एच मान होता है वह सात से कम ही होता है और यहाँ पे प्रबल अम्ल है तो जो प्रबल अम्ल और दुर्बल क्षार के मिलने से जो लवण बनेगा वह उसमें उसका भी पी एच सात से कम ही रहेगा। मधुमक्खी के डंक मारने पर किस पदार्थ से उपचार करना लाभकारी होता है? Baking soda, sodium carbonate, sodium chloride या अन्य। सही आंसर होगा ए नंबर, मधुमक्खी के डंक मारने पर बेकिंग सोडा, इससे जब आप उपचार करेंगे तो सही उपचार होगा बेकिंग सोडा। दांत का मसूरा किस पदार्थ का बना होता है जो काफ़ी कठोर होता है? Copper chloride, calcium phosphate, calcium carbide, calcium carbonate. सही आंसर होगा बी नंबर, कैल्शियम फॉस्फेट। दांत का जो मसूरा होता है वह कैल्शियम फॉस्फेट से बना होता है जो काफ़ी कठोर होता है। सिलिका क्या है? उपधातु, धातु, अधातु, इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा ए नंबर, सिलिका एक प्रकार का उपधातु है। एशियाटिक मिरर का प्रकाशन कब प्रारंभ हुआ था? सत्रह सौ चौरानवे ईस्वी, सत्रह सौ पचानवे ईस्वी, सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी या सत्रह सौ पचपन ईस्वी। सही आंसर होगा सत्रह सौ चौरानवे ईस्वी में एशियाटिक मिरर का प्रकाशन प्रारंभ हुआ था। इनमें से कौन स्वतंत्र प्रेस का समर्थक नहीं है? Lord Hastings, Lord Wellesley, Lord Minto, Lord Bentinck. स्वतंत्र प्रेस का समर्थक नहीं है।
सही आंसर होगा बी नंबर, लॉर्ड ब्लेजली जो हैं, लॉर्ड ब्लेजली वह स्वतंत्र प्रेस के समर्थक नहीं थे। शारदा सदन का स्थापना किसने किया था? पंडित रमाबाई ने, गोपाल कृष्ण गोखले ने, बी एस मालाबारी ने, राधाकांत देव ने। किन्होंने शारदा सदन की स्थापना की थी? सही आंसर होगा ए नंबर, पंडित रमाबाई ने शारदा सदन की स्थापना की थी। कर्जन ने उन्नीस सौ तीन में कहा था कि वायसराय पद से निवृत्त होकर वह किस नगर निगम का महापौर होना पसंद करेगा? कोलकाता, मद्रास, दिल्ली, उड़ीसा। लॉर्ड कर्जन ने उन्नीस सौ तीन में कहा था कि वायसराय के पद से जब वो हटेगा तो वह किसी नगर निगम का महापौर होना पसंद करेगा, और वो कौन सा नगर निगम था? सही आंसर होगा ए नंबर, कलकत्ता नगर निगम का महापौर होना पसंद करेगा। भारतीय जल सेना अधिनियम किस वायसराय के शासनकाल में पारित हुआ? Lord Irwin, Lord Reading, Lord Chelmsford, Lord Hardinge द्वितीय। सही आंसर होगा ए नंबर, भारतीय जल सेना अधिनियम लॉर्ड इरविन के शासनकाल में पारित हुआ था। वर्ली आंदोलन कब शुरू हुआ? Nineteen twenty one, nineteen thirty, nineteen forty five या फिर नाइनटीन फोर्टी। वर्ली आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था? सही आंसर होगा सी नंबर, नाइनटीन फोर्टी फाइव ईस्वी में वर्ली आंदोलन की शुरुआत हुई थी। आर्थिक निष्कासन के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? डी बी नेरोजी, दादा भाई नौरोजी ने, आर सी दत्त ने, एस एन बनर्जी ने, एम एम मालवीय ने, मदन मोहन मालवीय ने। इनमें से किसने आर्थिक निष्कासन के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? सही आंसर होगा ए नंबर, दादा भाई नौरोजी ने आर्थिक निष्कासन का के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। वाइकुम सत्याग्रह कब हुआ था? नाइनटीन ट्वेंटी फोर में, नाइनटीन ट्वेंटी फाइव में, नाइनटीन ट्वेंटी थ्री में या फिर नाइनटीन ट्वेंटी सिक्स में।
सही आंसर होगा ए नंबर, उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में वाइकोम सत्याग्रह हुआ था और यह केरल राज्य के त्रावणकोर नामक जगह से संबंधित है। एक्चुअली वहाँ पे अस्पृश्यता की जो कुप्रथा थी उसी के विरुद्ध त्रावणकोर केरल में यह आंदोलन चलाया गया था। इसमें जो भी अछूत जाति थे वह गांधी जी के अहिंसावादी नीति, जो सत्याग्रह की नीति थी, उसका ही अनुसरण करके त्रावणकोर के एक मंदिर के पास में सड़क का उपयोग करने की मांग पर उन्होंने यह सत्याग्रह किया था। मतलब वो मंदिर के पास की जो सड़क थी उसको अछूत जातियों को यूज करने के लिए केरल में नहीं दिया जा रहा था, इसीलिए उन्होंने वाइकोम सत्याग्रह किया था और इसमें उन्हें सफलता भी मिली थी। तो आपको पूछा गया है यहाँ पे वाइकोम सत्याग्रह कब शुरू हुआ? उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में शुरू हुआ था। नील आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? अठारह सौ पचासी ईस्वी, अठारह सौ पचपन ईस्वी, अठारह सौ तिरेपन ईस्वी, अठारह सौ उनसठ ईस्वी। सही आंसर होगा डी नंबर, अठारह सौ उनसठ ईस्वी में बंगाल के किसानों के द्वारा यह सबसे पहला प्रयास था नील आंदोलन का। नील एक एक्चुअली इंडिगो प्लांटेशन एक्ट पारित किया गया था, लगभग दस साल पहले ही इंडिगो प्लांटेशन एक्ट पारित किया गया था, परंतु जब ये नील विद्रोह अठारह सौ उनसठ में प्रारंभ हुआ तो किसानों ने साफ मना कर दिया कि मैं अपने ज़मीन पर नील की खेती नहीं करूंगा। और नील की खेती करने से एक्चुअली होता क्या था, बंगाल के किसानों को जो हानि होती थी वह यह कि मिट्टी की उर्वरता ही ख़त्म हो जाती थी, मिट्टी बंजर हो जाता था कुछ दिनों तक नील की खेती करने के फलस्वरूप, फिर उसके खेत पे कुछ भी उगने वाला नहीं होता था। इनमें से कौन सा कथन असत्य है? पलासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था। इस समय बंगाल में अंग्रेजी प्रमुख ड्रेक था। पलासी के युद्ध के समय बंगाल का गवर्नर रॉबर्ट क्लाइव था। उपरोक्त सभी सही हैं। सही आंसर होगा सी नंबर, पलासी के युद्ध के समय बंगाल का गवर्नर जनरल रॉबर्ट क्लाइव था। यह बात जो है गलत है। पलासी के युद्ध के समय बंगाल का गवर्नर जनरल रॉबर्ट क्लाइव नहीं थे। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि जब पलासी का युद्ध हुआ था उस समय बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था। वहाबियों के आंदोलन को दबाने में सफलता किसे प्राप्त हुई थी? लॉर्ड एल्गिन प्रथम को, लॉर्ड एल्गिन द्वितीय को, लॉर्ड एलनबरो को, लॉर्ड नॉर्थब्रुक को।
सही आंसर होगा ए नंबर, लॉर्ड एल्गिन प्रथम को वहाबियों के आंदोलन को दबाने में सफलता प्राप्त हुई थी। पावना विद्रोह कब शुरू हुआ था? अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में, अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में, अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में या फिर अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में। ये सभी विद्रोह जो हैं वह एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से खास करके जो आपके बी पी एस सी और U P P S C के एग्जाम होते हैं उसके लिए तो बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होते हैं। मतलब यहाँ से एक प्रश्न आपको पूछे ही जाते हैं। सही आंसर होगा ए नंबर, अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में पावना विद्रोह शुरू हुआ था। देश प्रेम धर्म है और धर्म भारत के प्रति प्रेम है, यह कथन किसका है? बंकिम चंद्र चटर्जी, बाल गंगाधर तिलक, स्वामी विवेकानंद, इनमें से कोई नहीं। सही आंसर होगा ए नंबर, बंकिम चंद्र चटर्जी ने ऐसा कहा था कि देश प्रेम धर्म है और धर्म भारत के प्रति प्रेम है। बंगाल में दोहरा शासन का अंत किसने किया था? वेलेजली ने, कॉर्नवालिस ने, रॉबर्ट क्लाइव ने या फिर वारेन हेस्टिंग ने? किन्होंने बंगाल में दोहरा शासन का अंत किया था? सही आंसर होगा डी नंबर, वारेन हेस्टिंग ने बंगाल में दोहरा शासन का अंत किया था। बंगाल के अस्थायी बंदोबस्त से दो वर्ग कौन कौन से बने थे? बंगाल में जो अस्थायी बंदोबस्त की प्रक्रिया हुई थी उसके कारण दो नए वर्ग का उदय हुआ था, वह कौन कौन से वर्ग थे? जमींदार और किसान, शासक और शोषित, जमींदार और किसान कृषक, अनु अनुपस्थित जमींदार और असामी। सही आंसर होगा बी नंबर, शासक और शोषित वर्ग। ये दो ही तरह के वर्ग अस्थायी बंदोबस्त के फलस्वरूप पैदा हुए थे। बंग, बंगाल के अस्थायी बंदोबस्त दो वर्ग, ये तो हो चुका है क्वेश्चन, शासक और शोषित वर्ग। बंगाल में भा, भारत में स्थानीय स्वशासन का विकास किस काल से माना जाता है? मौर्य काल से, गुप्त काल से, सातवाहन काल से या फिर कुषाण वंश से?
सही आंसर होगा ए नंबर, मौर्य काल से ही भारत में स्थानीय स्वशासन का विकास माना जाता है। वुड का डिस्पैच मुख्यतः किस स्तर की शिक्षा से संबंधित था? जो वुड डिस्पैच आया था वह किस स्तर की शिक्षा से संबंधित था? प्रारंभिक, माध्यमिक, विश्वविद्यालय या फिर प्रशासनिक? सही आंसर होगा सी नंबर, विश्वविद्यालयी शिक्षा से वुड डिस्पैच संबंधित था। किसी भी भारतीय द्वारा अंग्रेजी में प्रकाशित साप्ताहिक समाचार पत्र कौन सा है? Bengal Gazette, the Bengal Gazette, Mumbai Gazette, India Gazette. सही आंसर होगा बंगाल गजट। ए नंबर आपका सही आंसर होगा। आधुनिक ऋषि संबोधन किसके लिए है? M G Ranade, Bal Gangadhar Tilak, Vivekananda, Mahatma Gandhi. किसे आधुनिक ऋषि कहकर संबोधित किया जाता था? सही आंसर होगा A number, M G Ranade, Mahadev Govind Ranade, इन्हें ही आधुनिक ऋषि कहकर संबोधित किया जाता था। पहला अखिल भारतीय किसान सम्मेलन कहाँ हुआ था? नागपुर, इलाहाबाद, लखनऊ, फैजपुर। सही आंसर होगा सी नंबर, पहला अखिल भारतीय किसान सम्मेलन लखनऊ में हुआ था। जोनाथन डंकन ने बनारस में संस्कृत विद्यालय संस्कृत कॉलेज की स्थापना कब की थी? जोनाथन डंकन ने वाराणसी में संस्कृत कॉलेज की स्थापना कब की थी? सत्रह सौ बानवे ईस्वी, सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी, सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी या फिर सत्रह सौ अठासी ईस्वी। तो सही आंसर आपका होगा सत्रह सौ बानवे ईस्वी। जोनाथन डंकन ने बनारस में संस्कृत कॉलेज की स्थापना की थी। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट से बचने के लिए अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी में कौन सा साप, बंगाली साप्ताहिक अंग्रेजी साप्ताहिक में परिवर्तित हो गया था? वर्नाकुलर प्रेस एक्ट यह एक खतरनाक था, प्रेस सेंसरशिप के लिए लगाया गया था, प्रेस पर प्रतिबंध लगाया गया था और उसी से बचने के लिए कौन सा बंगाली साप्ताहिक पत्र जो था वह अंग्रेजी साप्ताहिक में परिवर्तित हो गया? हिंदू, अमृत बाजार पत्रिका, पायनीर, कवि वचन सुधा। कौन सी पत्रिका है?
सही आंसर होगा बी नंबर, अमृत बाजार पत्रिका। यह बंगाली साप्ताहिक पत्र अंग्रेजी साप्ताहिक पत्र में परिवर्तित हो गया था। भारत में आधुनिक शिक्षा का जन्मदाता किसे कहा जाता है? लॉर्ड मैकाले को, चार्ल्स वुड को, चार्ल्स ग्रांट को, वारेन हेस्टिंग्स को। किसको भारत में आधुनिक शिक्षा का जन्मदाता कहा जाता है? सही आंसर होगा सी नंबर। यहाँ पे बच्चे कंफ्यूज होते हैं, सभी चार्ल्स वुड को लगाते हैं बी नंबर, जबकि वह रॉन्ग आंसर है। भारत में आधुनिक शिक्षा का जन्मदाता सी नंबर आपका सही आंसर होगा, चार्ल्स ग्रांट को कहा जाता है। तमिल भाषा में रामायण की रचना किसने की थी जिसे सच्ची रामायण कहा जाता है? पेरियार, मन्नार, नारायण गुरु या पी त्यागीराज। किन्होंने तमिल भाषा में रामायण की रचना की थी जिसे सच्ची रामायण कहा जाता है? सही आंसर होगा ए नंबर, पेरियार ने तमिल भाषा में रामायण की रचना की थी जिसे सच्ची रामायण कहा जाता है। दूसरा कारखाना अधिनियम किस वायसराय के शासनकाल में पारित हुआ था? लॉर्ड एल्गिन द्वितीय, Lord Curzon, Lord Lansdowne, Lord Dufferin. किसके शासनकाल में दूसरा कारखाना अधिनियम पारित हुआ था? सही आंसर होगा सी नंबर, लॉर्ड लैंसलैंड के शासनकाल में दूसरा कारखाना अधिनियम पारित हुआ था। महाल शब्द से क्या तात्पर्य है? आपने सुना होगा महालवाड़ी बंदोबस्त, तो महाल शब्द का मतलब क्या होता है? गांव, रियासत, राजा का महल या जमींदारी। लिटरल मीनिंग यहाँ पे बताना है, महाल शब्द का मतलब क्या होता है। सही आंसर होगा ए, गांव। महाल गांव को कहा जाता था। विश्व धर्म संसद जिसमें विवेकानंद ने शिकागो में अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में भाग लिया था, कौन सी धर्म संसद थी? प्रथम विश्व धर्म संसद, द्वितीय विश्व धर्म संसद, तृतीय विश्व धर्म संसद या चतुर्थ विश्व धर्म संसद।
सही आंसर होगा ए नंबर। यह प्रथम विश्व धर्म संसद था जिसमें अठारह सौ तिरानवे में विवेकानंद ने भाग लिया था और भारत का सर ऊंचा किया था। उन्होंने संबोधन ही स्टार्ट किया था, मेरे प्यारे बहनों एवं भाइयों। नॉर्मली लोग भाइयों एवं बहनों से स्टार्ट करते हैं, उन्होंने बहनों एवं भाइयों से ही संबोधन को स्टार्ट किया था और उसमें अपनी संस्कृति, भारतीय संस्कृति का पूरा गाथा गान उन्होंने किया था। सत्यशोधक समाज की स्थापना कब की गई? उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी, अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी, अठारह सौ पैंतीस ईस्वी या अठारह सौ सत्तावन ईस्वी। सत्यशोधक समाज की स्थापना कब की गई थी? सही आंसर होगा बी नंबर, अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में सत्यशोधक समाज की स्थापना की गई थी और इसकी स्थापना ज्योतिबा फूले ने किया था। कौन सा काल स्थानीय स्वशासन की दृष्टि से सर्वश्रेष्ठ काल माना जाता है? चोल युग, पल्लव युग, राष्ट्रकूट काल या गुप्त काल? सही आंसर होगा ए नंबर, चोल युग जो है वह स्थानीय स्वशासन की दृष्टि से सर्वश्रेष्ठ काल माना जाता है। अब पिछले भी पीछे भी मैंने एक क्वेश्चन बताया था कि किस काल से स्थानीय स्वशासन का विकास माना जाता है, मतलब किस काल से स्थानीय स्वशासन का विकास प्रारंभ हुआ था, तो वह उसका आंसर मौर्य काल होता है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए स्थानीय स्वशासन का सर्वश्रेष्ठ काल कौन सा था, तो आपका सही आंसर होगा चोल युग। एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना सर विलियम जोन्स ने कब किया था? सत्रह सौ इक्यावन ईस्वी में, सत्रह सौ बयासी ईस्वी में, सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में या फिर सत्रह सौ पचासी ईस्वी में। एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना सर विलियम जोन्स ने कब किया था? सही आंसर होगा सी नंबर, सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना सर विलियम जोन्स ने किया था। सत्येंद्रनाथ टैगोर जो कि प्रथम भारतीय आई सी एस अधिकारी थे, उनको किस जगह पर कलेक्टर होने के दौरान बर्खास्त कर दिया गया था? पहले आई सी एस अधिकारी सत्येंद्रनाथ टैगोर थे और वो जब कलेक्टर के पोस्ट पर थे तो उन्हें किस जगह से बर्खास्त कर दिया गया था, सस्पेंड कर दिया गया था? असम, बंगाल, उड़ीसा, बिहार।
सही आंसर होगा ए नंबर, असम से उन्हें बर्खास्त कर दिया गया था। हिंदी का प्रथम समाचार पत्र कौन सा है? Udant Martand, Mumbai Darpan, the Times of India, Gujarat Mitra. Hindi का प्रथम समाचार पत्र कौन सा है? सही आंसर होगा उदंड मार्तंड। यह हिंदी का प्रथम समाचार पत्र है। शिवाजी के शासनकाल में किले की सुरक्षा कौन करता था? सूबेदार, कारकुन, हवलदार, दुर्गपति। जैसे शिवाजी के यहाँ जो मंत्री होते थे उन्हें पेशवा कहा जाता था। तो इस तरह से आपसे यहाँ पे पूछा गया है शिवाजी के शासन में किले की सुरक्षा कौन करता था? सही आंसर होगा सी नंबर, उसे हवलदार के नाम से जाना जाता था। किस गवर्नर जनरल के शासनकाल में शेरशाह सूरी मार्ग का नाम बदलकर जीटी रोड कर दिया गया? Lord Ellenborough, Lord Auckland, Lord Hardinge, Lord Dalhousie. आप जानते हैं शेरशाह सूरी रोड पहले नाम था जीटी रोड का ग्रैंड ट्रंक रोड, बाद में उसका नाम ग्रैंड ट्रंक रोड रखा गया। तो यह किस गवर्नर जनरल के शासनकाल में नाम का परिवर्तन किया गया? सही आंसर होगा बी नंबर, लॉर्ड ऑकलैंड के शासनकाल में शेरशाह सूरी मार्ग का नाम बदलकर G T road Grand Trunk Road कर दिया गया था। आज भर के लिए इतना ही, मिलते हैं प्रैक्टिस सेट थर्टी के साथ कल। आपको मैं बताना चाहूँ, अगर आप चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को दबा लें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के बीच में शेयर करें।